तो दोस्तों सीडियों बात करने वाला I.C.S.A. Bank के बारे में और I.C.S.A. Bank के अंदर आज हमें यहाँ पर जो है वो प्रोविजनली अल्मोस्ट अगर मैं कहूं तो 0.09 that means counter के अंदर हमें यहाँ पर एक flat performance जो है वो आज आता हुआ देखने को मिला है अब देखो तो सबात अकरम करें यहाँ पर अभी फिलाल के लिए किसकी I.C.S.A. Bank की तो HDFC Bank अकेला यहाँ पर जो है वो Bank Nifty को उपर ले जाने की कोशिश कर रहा है बाकी यहाँ पर I.C.S.A. Bank क को देख लो, Kotak Bank को देख लो, Axis Bank को देख लो तो उनकी तरफ से हमें कोई major contribution आता हुआ देखने को बिल्कुल भी नहीं मिल रहा तो right now I.C.S.A. Bank के अंदर particularly क्या level से support resistance इसका कहाँ पर है तो इसका short term जो support है वो आपको 1220 से लेकर 1200 की range में देखने को मिल जाएगा resistance की बात क का यहाँ पर कोई अच्छा कासा trending directional move आता हुआ शायद से देखने को फिर मिलेगा